हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो जैसा कि दोस्तों आप लोगों को मैंने पहले भी बताया हुआ था कि उत्तराखंड में होमगार्ड स्वयंसेवकों के 330 पदों पर दोस्तों भर्ती का विज्ञापन आने वाला है, जिसके लिए आप दोस्तों आवेदन तीन अगस्त से कर सकते हैं दोस्तों। तो वो विज्ञापन उत्तराखंड गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका है, यहाँ से आप अपने आवेदन पत्र प्रारूप को डाउनलोड कर सकते हैं। और जैसा कि दोस्तों आपको पता है, जो वो 330 रिक्त पद हैं, यह सभी 330 के 330 रिक्त पद दोस्तों केवल महिलाओं के लिए हैं, पुरुषों के लिए होमगार्ड में अभी कोई भी भर्ती नहीं है। और उत्तराखंड के 10 जनपदों में दोस्तों यह भर्ती प्रक्रिया आयोजित होने वाली है। तो आप यहाँ पे नोटिफिकेशन देख सकते हैं दोस्तों, अनाउंसमेंट में उत्तराखण्ड राज्य के होमगार्ड स्वयंसेवकों की संशोधित भर्ती प्रक्रिया के संबंध में दोस्तों नोटिफिकेशन अपडेट कर दिया गया है। और दोस्तों आप लोगों के जनपद में कितनी सीटें हैं इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन जो उसका आरक्षण का रोस्टर है, जनरल के लिए कितनी है, ओबीसी के लिए कितनी है, एससी के लिए कितनी है, एसटी के लिए कितनी है, तो आप लोगों के जो भी डिस्ट्रिक्ट दोस्तों न्यूज़पेपर्स है ना, उसमें क्लियरली यह बताया गया है कि किस कैटेगरी के लिए कितनी सीटें रहने वाली हैं। तो वो जो रोस्टर वाली कैटेगरी है वह दोस्तों आप अपने जो भी डिस्ट्रिक्ट का आपका न्यूज़पेपर है उसमें देख लीजिएगा। उसमें जो विज्ञप्ति वाला फॉर्मेट आता है न्यूज़पेपर में जो जारी की जाती है, उसमें आपको वो सारी डिटेल्स दोस्तों दिखा देगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप आवेदन पत्र दोस्तों उत्तराखंड गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट uk.government.in से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप आवेदन पत्र। और दूसरा दोस्तों उत्तराखण्ड राज्य के होमगार्ड स्वयंसेवकों की संशोधित भर्ती प्रक्रिया निर्धारित किए जाने के संबंध में इसी प्रकार से दोस्तों आपका नोटिफिकेशन रहने वाला है। और जो आपको न्यूज़पेपर्स में मिलेगा दोस्तों, न्यूज़पेपर्स में आपको क्या मिलेगा मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। तो इस टाइप का नोटिफिकेशन दोस्तों आपको न्यूज़पेपर्स में मिलेगा। देखिए इसमें क्या है, सभी चीज़ें बताई गई हैं कि ये बागेश्वर की मेरे पास में एक विज्ञप्ति है जिसमें बागेश्वर में कुल बत्तीस रिक्त पदों पर दोस्तों होमगार्ड स्वयंसेवकों की केवल महिलाओं की भर्ती की जानी है, जिसमें अनरिजर्व के सत्रह हैं, एससी की सात सीटें हैं, ओबीसी की चार सीटें हैं, ईडब्ल्यूएस की तीन सीटें हैं और एसटी की यहाँ पर एक सीट रहने वाली है। इसी प्रकार से हर जनपद में जो आरक्षण का रोस्टर होगा दोस्तों वह आपको अलग से पता लग जाएगा, ठीक है। अब ऐसे ही हम बात कर लेते हैं दोस्तों, जो आपकी सीटें हैं टोटल कितनी सीटें हैं, टोटल दोस्तों आपकी 330 सीटें हैं। देखिए मैंने आपको ये पहले भी नोटिफिकेशन दिखाया हुआ है। और कौन से जनपद में कितनी सीटें हैं, उधम सिंह नगर जनपद में तैंतीस हैं, चंपावत में तैंतीस हैं, पिथौरागढ़ में तैंतीस है, अल्मोड़ा में तैंतीस है, बागेश्वर में तैंतीस है, चमोली में तैंतीस है, रुद्रप्रयाग में तैंतीस है, पौड़ी में तैंतीस है, उत्तरकाशी में तैंतीस हैं और वहीं टिहरी में भी दोस्तों आपके तैंतीस सीटें हैं। कुल मिला के दोस्तों आपके कितनी तीन सौ तीस सीटें हैं, ठीक है। तीन जनपदों में दोस्तों यहाँ पर भर्ती नहीं हो रही है। महिला होमगार्डों की एक नैनीताल जनपद में नहीं हो रही है, पिथौरागढ़ में नहीं हो रही, सॉरी नैनीताल में नहीं हो रही है, हरिद्वार में नहीं हो रही है और देहरादून में नहीं हो रही है। तो अब आप लोगों का एक बहुत बड़ा सवाल था पिछली भर्ती, पिछले नोट वीडियो में भी मैंने बहुत सारे लोगों के कमेंट्स देखे थे कि क्या सर नैनीताल वाले और देहरादून वाले और हरिद्वार वाले अभ्यर्थी इस फॉर्म को भर सकते हैं या नहीं भर सकते? भर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। आप लोग अपने जनपद का चयन कर लीजिएगा कि आपको कौन से जनपद से आवेदन करना है और केवल आप एक ही जनपद से आवेदन कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप उधम सिंह नगर से भी फॉर्म भरते हैं, चंपावत से ही भरते हैं, पिथौरागढ़ से ही भरते हैं, अल्मोड़ा से ही भरते हैं, ऐसा नहीं दोस्तों। आपको सिर्फ एक ही जनपद से आवेदन करना है। और नैनीताल, उधम सिंह नगर और हरिद्वार वाले जो अभ्यर्थी हैं, सॉरी नैनीताल, देहरादून और उधम सिंह नगर और हरिद्वार वाले जो अभ्यर्थी हैं, तीन डिस्ट्रिक्ट जहां पर ये भर्ती नहीं आई हुई है, वह भी किसी अन्य जनपद से आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो टोटली आपकी कुल 330 सीटों पर भर्ती का नोटिफिकेशन दोस्तों जारी किया गया है। आप इस फॉर्म को दोस्तों भर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आप लोगों को इस इसकी प्रोसेस के बारे में दोस्तों बता देता हूँ कि प्रथम चरण में आपके किन किन जनपदों के फिजिकल आयोजित करवाए जाने हैं, ठीक है। तो ये है दोस्तों कार्य योजना। भर्ती के दो चरण हैं, प्रथम और द्वितीय। पर पहले चरण में दोस्तों उत्तरकाशी, टिहरी, पौड़ी, चमोली, बागेश्वर, उधम सिंह नगर की भर्ती होगी और दूसरे चरण चरण में रुद्रप्रयाग, अल्मोड़ा, चंपावत और पिथौरागढ़ की भर्ती होने वाली है, ठीक है। तो आपकी जो नोटिफिकेशन निकलने की डेट है दोस्तों आज ही की है, तीन अगस्त को आपका नोटिफिकेशन रिलीज हो गया है, विज्ञापन प्रकाशित हो गया, आप लोगों ने देख लिया है। तेईस अगस्त को दोस्तों आपकी जो अंतिम तिथि होगी फॉर्म भरने की, तो आप तीन से तेईस तक फॉर्म को भर के जमा कर सकते हैं। और जमा आपको किस प्रकार से करना है, या तो आपको आपके डिस्ट्रिक्ट होमगार्ड कार्यालय में जाके उस फॉर्म को जमा करना है और वहीं पर आपको फॉर्म मिल भी जाएगा और वहीं पर भर के आप जमा भी कर सकते हैं, ठीक है। या दूसरी चीज़ें आप बाई पोस्ट भी फॉर्म को भर के भेज सकते हैं, ठीक है। आवेदन पत्र मैं अभी आपको दिखाऊंगा कैसे भरना है वो भी बताऊंगा, ठीक है। और तीसरा आपका प्रथम चरण वाले जनपदों में शारीरिक परीक्षा नापतोल प्रारंभ, यह कब से होगी? एक सितंबर से आपका शारीरिक परीक्षा या नापतोल प्रारंभ हो जाएगी। वहीं पंद्रह सितंबर से आपका प्रथम चरण वाले जनपदों का परीक्षा फल घोषित हो जाएगा, ठीक है। वहीं दूसरे चरण में दोस्तों आपका जो शारीरिक परीक्षा या नापतोल परीक्षा होगी वह बाईस सितंबर को होगी और दूसरे चरण के परीक्षाओं का जो परीक्षा फल है दोस्तों वह आपका अक्टूबर में घोषित हो जाएगा, ठीक है। तो द्वितीय चरण में ये चार जनपद हैं और पहले चरण में दोस्तों ये छह जनपद हैं। इसके अलावा बचे जनपद दोस्तों देहरादून, हरिद्वार और नैनीताल, इन जनपदों के अभ्यर्थी भी अगर इस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो दोस्तों इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं, लेकिन इनमें से किसी एक ही जनपद से, ठीक है। और आपको एक चीज़ याद रखनी है, आपको सिर्फ एक ही जनपद से आवेदन करना है। ये कुछ यहाँ पे स्पष्ट दिशा निर्देश दिए गए हैं जो कि मैं आपको इससे पहली वीडियो में भी बता चुका था, तो आप इन दिशा निर्देशों को दोस्तों देख लीजिएगा। अब बात करते हैं आपके आवेदन फॉर्म की, ठीक है। आवेदन पत्र क्या है, तो आवेदन पत्र दोस्तों ये है, देखिए इसमें आपको अपनी सारी डिटेल्स भरनी है, अपने समस्त डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं दोस्तों जो जो इसमें मांगे गए हैं, ठीक है। आपकी जो क्वालिफिकेशन क्या है दोस्तों, इस फॉर्म को भरने के लिए आपको टेंथ पास होना चाहिए, ठीक है। टेंथ पास आपको होना चाहिए। और ये आपका आवेदन पत्र है। फिजिकल आपका क्या क्या होगा वह भी मैं आपको अभी बताऊंगा। साठ ही नंबर का टोटल दोस्तों आपका स्कोर रहने वाला है, साठ ही में से ही आप लोगों का स्कोर तय किया जाएगा, ठीक है। अनुक्रमांक वाला कॉलम दोस्तों आपको छोड़ देना है, ठीक है। आप, आपको अपना नाम लिखना है हिंदी अंग्रेजी में, पिता या पति का नाम लिखना है हिंदी अंग्रेजी में, प्लाटून का नाम जिसके लिए अभ्यर्थी आवेदन कर रहा हो, यानी कि कहाँ से, जिला कमांडेंट बागेश्वर से, पिथौरागढ़ से, हल्द्वानी से, मतलब उधम सिंह नगर से, उत्तरकाशी से, इस प्रकार से, ठीक है। आपको अपना स्थायी पता लिखना है, आपको अपने पत्र व्यवहार का पता लिखना है, आपको अपनी जन्मतिथि लिखनी है अंकों में और शब्दों में, ठीक है। और एक सात दो हज़ार तेईस को आपकी आयु क्या है ये भी आपको याद रखना है। और दोस्तों आयु आपकी कितनी होनी चाहिए, अठारह वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए और चालीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो अठारह से चालीस वर्ष वाली जो महिलाएँ हैं इसके लिए आवेदन कर सकती हैं, ठीक है। बाकी शैक्षिक योग्यताएँ आपको दिखानी है, जैसे आप एट्थ हो, टेंथ हो, ट्वेल्थ हो, ग्रेजुएशन हो, पोस्ट ग्रेजुएशन हो, इस प्रकार से, ठीक है। अगर आपने टेंथ किया हुआ है तो सिर्फ आप टेंथ भी दिखा सकते हैं, ठीक है। परीक्षा का नाम, कौन सी परीक्षा है, बोर्ड का नाम, कहाँ से उत्तीर्ण की है, किस वर्ष उत्तीर्ण की है और कौन सी श्रेणी में, प्रथम, द्वितीय, तृतीय। अभ्यर्थी का व्यवसाय, अभ्यर्थी अभी क्या करता है, ठीक है। बाकी आपको ये शारीरिक माप आपको नहीं भरनी है, ठीक है। अगला है स्थानीय दो व्यक्तियों के नाम आपको बताने हैं जो आपके बारे में जानकारी रखते हो और चाल चलन के बारे में जानकारी दे सको, उनका नाम और पता और दूरभाष मोबाइल नंबर आपको लिखना है, ठीक है। चरित्र प्रमाण पत्र अंतिम शिक्षण संस्थान से जहां से आपने अंतिम परीक्षा प्राप्त की हो अथवा राजपत्रित अधिकारी द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र आपको चाहिए, ठीक है। चरित्र प्रमाण पत्र आपको चाहिए और मूल प्रति संलग्न की जानी चाहिए उसकी, ठीक है। तो चरित्र प्रमाण पत्र आप लोग बना लीजिएगा। बाकी आपकी आपकी कैटेगरी कौन सी है, उधर आरक्षण है, क्षैतिज आरक्षण है, एस सी हो, एस टी हो, ई डब्ल्यू एस हो, ओ बी सी हो, यह सभी चीज़ें आपको यहाँ पर लगानी है, ठीक है। और जिस भी श्रेणी से आप आवेदन करेंगे दोस्तों तो उस श्रेणी में दोस्तों आपको स्पेशली टिक करना है और उसके लिए आपको प्रमाण पत्र भी लगाना है, ठीक है। जो भी श्रेणी है, ठीक है। जनरल वालों को छूट दी जाती है, उसके अलावा दोस्तों S C, S T, O B C को यहाँ पर या ई डब्ल्यू एस को प्रमाण पत्र लगाना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके पास में कुछ एडिशनल है क्वालिफिकेशन, स्काउट गाइड है, एन सी सी प्रमाण पत्र है, वैतनिक अवैतनिक है, इस प्रकार से, ठीक है। शैक्षिक योग्यता आपकी क्या है उसमें आगे टिक टिक कर देना है। खेलकूद में अगर आप कोई खिलाड़ी हैं, वाहन चालक अगर आप है, भारी वाहन, हल्का वाहन, तो ये महिलाओं के लिए वाहन चालक वाला कौन तो लगभग लगभग खाली होगा। बाकी मैं घोषणा करती हूँ, आपने सभी जानकारी सही भर दी। अभ्यर्थी के हस्ताक्षर करने, अपना नाम लिखना है, स्थान, दिनांक और आवश्यक संलग्नक आपको यहाँ पे करने हैं, ठीक है। अब देखिए आवेदन पत्र पर आवेदक की हाल ही में खिंचवाई हुई हस्ताक्षरित पासपोर्ट साइज की फोटो चस्पा की गई है। इसके अतिरिक्त दो पासपोर्ट साइज की फोटो लाना अनिवार्य है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको फोटो लगानी है और उसके साथ ही आपको दो फोटो और लेकर जानी है, ठीक है। यहाँ पर आपको फोटो लगानी है, ठीक है। बाकी स्व स्व हस्ताक्षरित करना है आपको फोटो में भी, और आपको अपने समस्त डॉक्यूमेंट जो है दोस्तों, जो भी आपकी शैक्षिक योग्यता प्रमाण पत्र है, आयु प्रमाण पत्र है, आरक्षण संबंधी प्रमाण पत्र है, स्थायी निवास प्रमाण पत्र है, सभी प्रमाण पत्रों के आपको स्वप्रमाणित छाया प्रति भी इसके साथ में जमा करनी है, ठीक है। ये चीज़ें हैं। और अगर आपकी कोई अनापत्ति है तो अनापत्ति प्रमाण पत्र भी आप जा आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दो फॉर्म जो थे आपके, ये आपके आवेदन फॉर्म है, जो आप जहाँ से फॉर्म भर रहे हैं वहाँ भी दे सकते हैं, वहीं पर भी आपको मिल जाएंगे। आप यहाँ पे साफ साफ लिखा गया दोस्तों, आप देख सकते हैं कि आ, किसी भी कार्य दिवस में जिला कमांडेंट के मुख्यालय परिसर से निःशुल्क प्राप्त कर सकते हैं आप फॉर्म को। भर्ती संबंधी विस्तृत जानकारी जिला होमगार्ड कार्यालय बागेश्वर या मतलब जो भी आपका जनपद है क्षेत्र के प्रमुख कार्यालय स्थित सूचना पट्ट से भी आप प्राप्त कर सकते हैं। हर जगह इसका सूचना पट लगा होगा, ठीक है। और जिसने दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की है वो इस फॉर्म को भर सकता है, ठीक है। स्वप्रमाणित छाया प्रति आपको संलग्न करनी पड़ेगी, ठीक है। और तेईस आठ दो हज़ार तेईस को आपकी लास्ट डेट है, उससे पहले आपको फॉर्म भरना है। और अठारह वर्ष से लेकर चालीस वर्ष तक दोस्तों आपकी आयु सीमा होनी चाहिए, ठीक है। तेईस तारीख के बाद में अगर आपके कोई भी डॉक्यूमेंट आते हैं तो उस पर कोई भी विचार नहीं किया जाएगा, ठीक है। अभ्यर्थी अपने आवेदन पत्र के साथ ही वैध प्रमाण पत्र संलग्न करेगा। अभ्यर्थी द्वारा उपलब्ध कराए जाने वाले सभी दस्तावेज या अभिलेखों की विभाग द्वारा जाँच या सत्यापन भी कराया जाएगा। दस्तावेज असत्य पाने पर अभ्यर्थन निरस्त करते हुए नियमानुसार विधिक कार्रवाई भी की जाएगी, इसलिए आपको गलत दोस्तों डॉक्यूमेंट्स नहीं लगाने हैं, ठीक है। ये भी आपको जरूर या-, याद रखना है। और आपको ये फॉर्म दोस्तों डाक के द्वारा या नॉर्मली आप जो भी आपका जहाँ से आप आवेदन कर रहे हैं, जिला कमांडेंट जो भी है वहाँ से वहाँ पे जमा करा सकते हैं, ठीक है। ओरली भी करा सकते हैं और डाक द्वारा भी करा सकते हैं, ठीक है। तो ये है फॉर्म, आवेदन पत्र दो पेज का है, ठीक है, जो U K dot government dot in की वेबसाइट है वहाँ पे से आपको ये डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों आपके फिजिकल में क्या क्या होगा, ठीक है। देखिए फॉर्म तो आप लोग भर दोगे, लेकिन जो इसका फिजिकल क्राइटेरिया वह क्या क्या होने वाला है तो उसके बारे में भी मैं आपको एक लेटर दिखा देता हूँ। सत्ताईस तारीख का ये लेटर है, ये देखिए दोस्तों, ठीक है, लेटर छब्बीस जुलाई का ये लेटर है, इसमें सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। शैक्षिक योग्यता देखिए क्या है, आयु सीमा अठारह से लेकर चालीस वर्ष तक होनी चाहिए, एक जुलाई दो हज़ार तेईस को, ठीक है। ये आपका डिटेल है। बाकी जो भी आपके स्वतंत्रता संग्राम सेनानी इनके लिए पाँच वर्ष की छूट होती है, ठीक है। अब देखिए पुरुष अभ्यर्थियों की तो भर्ती है नहीं, फिलहाल महिला अभ्यर्थियों की भर्ती है। तो सामान्य कैटेगरी की महिला की जो हाइट होनी चाहिए वो एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, सामान्य ओबीसी और एससी की, ठीक है। एसटी की जो महिला की हाइट एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर होनी चाहिए और पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए भी हाइट एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर होनी चाहिए, लेकिन पर्वतीय क्षेत्र के जो अभ्यर्थी हैं उनको हिल सर्टिफिकेट बनाना जरूरी होगा, ठीक है। महिला अभ्यर्थी का जो न्यूनतम वजन है दोस्तों पैंतालीस किलोग्राम का होना चाहिए, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका फिजिकल का क्राइटेरिया महिलाओं के लिए आप देख लीजिएगा। आपका वजन मिनिमम पैंतालीस किलोग्राम होना चाहिए और आपकी हाइट जो है, अगर आप सामान्य हैं, ओबीसी हैं या एससी हैं, एक सौ बावन सेंटीमीटर होना चाहिए, एसटी है या फिर पर्वतीय क्षेत्र से संबंधित है, हिल सर्टिफिकेट आपके पास में है तो एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर, ठीक है। शारीरिक मानकों में छूट के लिए अनुमन्यता से संबंधित प्रमाण पत्र, अनुसूचित जनजाति या पर्वतीय क्षेत्र का प्रमाण पत्र आपके पास में होना चाहिए, ठीक है। बाकी पर्वतीय क्षेत्र में कौन कौन आएंगे देखिए, संपूर्ण चकराता तहसील राजपुर की ऊंचाई से ऊपरी गंगा और यमुना नदियों के मध्य का क्षेत्र, देहरादून तहसील के उत्तर पूर्व में स्थित मसूरी पहाड़ी का क्षेत्र, नैनीताल तथा गढ़वाल कोटद्वार सहित सब माउंटेन सड़क के ऊपरी क्षेत्र, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, चमोली, टिहरी गढ़वाल, उत्तरकाशी का संपूर्ण भाग, नवसर्जित जनपद बागेश्वर, रुद्रप्रयाग, चंपावत का संपूर्ण भाग, इससे पूर्व में क्रमशः जनपद अल्मोड़ा, चमोली, पिथौरागढ़ का भाग होने के कारण पर्वतीय क्षेत्र, ये मतलब सभी जनपद पर्वतीय हैं, तो आप अपना पर्वतीय सर्टिफिकेट वहाँ की तहसील से भी बना सकते हैं अगर आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर रहे हैं तो, ठीक है। होमगार्ड स्वयंसेवक की भर्ती के लिए आवेदन पत्र विहित प्रपत्र में आमंत्रित किए जाएंगे। उक्त आवेदन पत्र का प्रारूप न्यूनतम दो दैनिक समाचार पत्रों पर प्रकाशित किया जाएगा, जो कि मैंने आपको दिखा भी दिया है। कौन कौन इस समिति के सदस्य होंगे, चयन प्रक्रिया की वीडियोग्राफी की जाएगी, ठीक है। अब देखिए आपके फिजिकल में क्या क्या होने वाला है। तो ये तो पुरुषों का है, पुरुषों का भर्ती इस बार है नहीं, तो महिलाओं का मैं बताता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपकी रेस होगी, ठीक है। दौड़ व चाल दस नंबर की है। अगर आप 3.6 से 4 मिनट तक इस दौड़ को पूरा करते हैं तो आपको 5 नंबर मिलेंगे। और अगर आप ढाई मिनट में इस 500 मीटर की दौड़ को पूरा करते हैं तो आपको 10 नंबर दिए जाएंगे। तो आपके ऊपर डिपेंड है आप कितने जितने मिनट में आप पूरा करेंगे उतने मिनट में दोस्तों आपको उसके हिसाब से नंबर मिलते जाएंगे। और फिजिकल के ही दोस्तों आपके इसमें नंबर होने वाले हैं। जितना अच्छा आपका फिजिकल रहेगा, जितनी जल्दी आप ये चीज़ें कर लेंगे, उतनी ही जल्दी आपका सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। क्रिकेट बॉल थ्रो है, अगर आप 15 मीटर तक बॉल थ्रो करते हैं तो आपको 5 नंबर मिलेंगे। अगर आप 35 मीटर तक बॉल थ्रो करते हैं तो 10 नंबर, 30 मीटर तक 8 नंबर, 25 मीटर तक 7 मीटर, 20 मीटर तक 6 नंबर आपको मिलेंगे, ठीक है। उसी प्रकार आपकी लंबी कूद भी है। मेनली मतलब तीन चीज़ें देखिए, दौड़ है और क्रिकेट बॉल थ्रो है और लंबी कूद है। 30 नंबर का आपका एक पोर्शन हो गया। अगर आप 8 फीट कूदते हैं तो 5 नंबर है, 9 फीट में 6 नंबर है, 10 फीट में 7 नंबर है, 11 फीट में 8 नंबर है और 12 फीट अगर आप कूदते हैं तो आपको 10 में से 10 नंबर मिल जाएंगे। तो ये 30 नंबरों का आपका फिजिकल है, ठीक है। जो भी इसको क्वालिफाई करेंगे उसको आगे के क्रम ले बढ़ाया जाएगा और जो भी क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे उन्हें बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसमें दोस्तों अगर आपके पास में एनसीसी बी या एनएसएस या स्काउट गाइड का प्रमाण पत्र है तो आपको 3 नंबर दिए जाएंगे। अगर आपके पास एनसीसी सी का प्रमाण पत्र है तो आपके आपको 5 नंबर दिए जाएंगे। होमगार्ड के अवैतनिक व वैतनिक सेवानिवृत्त कार्यरत सदस्यों के पुत्र, अगर आपके पिता माता कोई होमगार्ड में थे या उन किसी की वाइफ होमगार्ड के हस्बैंड वो होमगार्ड में थे, ठीक है, तो उनको 5 नंबर इसके दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये 5 नंबर का एक क्राइटेरिया हो गया, ठीक है। उसके बाद में आपकी शैक्षिक योग्यता के भी दोस्तों यहाँ पर नंबर रहने वाले हैं। देखिए अगर आपने हाई स्कूल किया है तो आपको 8 नंबर मिलेंगे, इंटरमीडिएट में आपको 9 नंबर मिलेंगे और अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो आपको 10 नंबर मिलेंगे। यानी कि होमगार्ड में भी बहुत कंपटीशन है भाई, आप देख सकते हैं 10 नंबर मिल रहे हैं स्नातक वाले को और 10th पास इसकी क्वालिफिकेशन है तो 2 नंबर का फायदा हो जाएगा जो लोग भी भरेंगे इस फॉर्म को, ठीक है। अगला है खेलकूद। तो खेलकूद में प्रवीण अभ्यर्थी के लिए अधिकतम 5 अंक निर्धारित हैं, ठीक है। जिसने जिला या महाविद्यालय स्तर का खिलाड़ी है उसको 2 अंक मिलेंगे, मंडल या विश्व विश्वविद्यालय स्तर का खिलाड़ी है 3 नंबर है और राज्य स्तर का खिलाड़ी है तो उसको 5 नंबर दिए जाएंगे। इस प्रकार से दोस्तों आपका एक क्वालिफिकेशन होने वाला है। और वाहन चालक, महिलाएं वैसे वाहन तो चलाती है नहीं, चलाएंगे भी तो भारी वाहन का लाइसेंस होता नहीं है, हल्के वाहन चालक का एक्सपीरियंस होगा तो आपको 3 अंक दिए जाएंगे कि ड्राइविंग लाइसेंस भर्ती का विज्ञापन 1 वर्ष पूर्व का हो, ठीक है। तो वाहन चालक वाला भी आप लोग देख लीजिएगा, अगर आपको चलाना आता है तो आपको यहाँ पे 3 नंबर एक्स्ट्रा मिल जाएंगे, ठीक है, हल्के वाहनों के, ठीक है। बाकी परीक्षा फल दोस्तों आपका शारीरिक दक्षता परीक्षा में प्राप्त प्राप्तांकों एवं संबंधित श्रेणी के नियत अंकों के योग टोटल आपका 60 ही नंबर का होने वाला है दोस्तों। 60 ही नंबर में से आपका फिर फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। और अगर दो अभ्यर्थियों के अंक समान होते हैं तो जन्मतिथि के आधार पर जो जिसकी आयु अधिक होगी उसका चयन किया जाएगा। तो ये है आपका टोटल दोस्तों 60 ही नंबर का क्राइटेरिया। अगर शारीरिक दक्षता के 30 नंबर है, मैंने आपको बता ही दिया, इसमें आपकी रेस है, लॉन्ग जंप है और दोस्तों बॉल थ्रो है, ठीक है। शारीरिक योग शैक्षिक योग्यता के आपके 10 नंबर हैं, मतलब अगर आप 10th हैं तो आपके 8 हैं, इंटर हैं तो 9 हैं और ग्रेजुएशन वाले हैं तो दस नंबर है। एनसीसी के आपके पाँच नंबर है। होमगार्ड के वैतनिक सेवानिवृत्त अगर आप पुत्र पुत्री हैं तो पाँच नंबर है। खेलकूद के आपके पाँच नंबर हैं। वाहन चालक के पाँच नंबर है। कुल योग आपका दोस्तों साठ ही नंबर का होने वाला है। तो आप लोग इस प्रकार से अपनी तैयारियां कर लीजिएगा फिजिकल में जाने के, ठीक है। स्वास्थ्य परीक्षण आपका दिया गया, आई कॉन्टैक्ट क्या क्या होनी चाहिए, अन्य जानकारियाँ भी यहाँ पे दी गई हैं। तो ये दोस्तों आपकी पूरी भर्ती का नोटिफिकेशन है। आप जैसा कि मैंने आपको बता दिया है, ये आपके साठ ही नंबर में से आपका दोस्तों फाइनल सिलेक्शन होगा। तो अगर आप लोग इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं। बाकी सैलरी कितनी होगी दोस्तों होमगार्ड्स की, तो होमगार्ड्स की सैलरी आपकी फिफ्टीन थाउजेंड टू ट्वेंटी थाउजेंड के बीच में होती है। और यह कोई भी स्थायी पद दोस्तों नहीं है, आपको यह याद रखना है, अस्थायी पद है आपका। लेकिन अगर आप लोग करना चाहते हैं, किसी को नीड है ऐसी जॉब की कि यार मुझे जॉब करनी करनी है फीमेल्स में, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं, या किसी की फैमिली में आपके गाँव में कोई ऐसी महिला हो जो आ, मतलब जिसको इस जॉब की ज़रूरत है, तो आप उनको इस बारे में ज़रूर सूचना दें कि यार ऐसे ऐसे एक भर्ती आई हुई है, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को नीड है, जो गर्ल्स बहुत टाइम से तैयारी करते हैं, अगर हम अपनी तैयारी के साथ में उनको कोई जॉब करनी है तो उसके साथ भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, कोई भी जॉब छोटी या बड़ी नहीं होती है, आपको पता है, ठीक है। तो काम हर जॉब में आपको करना ही होता है, यहाँ पे भी आपको करना ही होता है। सरकारी नौकरी का मतलब ही होता है कि आप नौकर हैं जनता के, ठीक है। तो ऐसी कोई भी विचारधारा नहीं बनानी है कि जॉब छोटी है ये वो है। तो जॉबें देखिए छोटी भी होती है, बड़ी भी होती है, हर किसी का एक बॉस होता है, ठीक है। अगर आप एस डी एम में बन जाएंगे ना तो आपका ही बॉस है। अगर आप नॉर्मली एक छोटी पोस्ट क्लर्क भी हैं तो आपके भी बॉस हैं। अगर आप उसके नीचे फोर्थ कर्मचारी भी हैं, ग्रुप डी में भी है, तो उसके ऊपर भी सभी कर्मचारी हैं, ठीक है। तो हर किसी के ऊपर कोई ना कोई है। ऐसा भी नहीं है कि कोई बंदा डीएम भी है तो डीएम के ऊपर भी कमिश्नर है, कमिश्नर भी है तो उसके ऊपर भी सचिव लोग हैं, सचिव लोग हैं तो उनके ऊपर भी नेता है। तो ये पूरा दोस्तों एक सिनेरियो है जो चलते रहता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं सोचना, अगर आपको फॉर्म भरना है, अगर आपका इंटरेस्ट है तो आप भर सकते हैं। बहुत सारे अभ्यर्थी फॉर्म को भरते भी हैं और दो पेज का फॉर्म है जो कि मैंने आपको बता दिया है। आप उत्तराखंड गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं और इस फॉर्म को दोस्तों भर सकते हैं। सभी जनपदों, अगर अन्य जनपदों से हैं तब भी दोस्तों आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और आपको एक ही जनपद से आवेदन करना है। यहाँ से आप अपने आवेदन पत्र को डाउनलोड कर सकते हैं U K dot government dot in की वेबसाइट से, ठीक है। तो अगर आपको कोई और कमेंट्स दोस्तों डाउट्स होंगे तो आप पूछ सकते हैं। बाकी मैंने आपको सभी जानकारियाँ बता दी हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।